YouTube पे एक चैनल बना लिया और चैनल को मोनेटाइज करने के लिए हमें क्या चाहिए होता है? तो हमें एक चैनल को मोनेटाइज करने के लिए 1000 Subscribers और 4000 घंटे का WatchTime चाहिए होता है और वो हमें एक साल के अंदर पूरा करना होता है। अब 1000 Subscribers जो है वो जैसे तैसे हो जाते हैं, लेकिन 4000 घंटे का WatchTime पूरा करना बहुत मुश्किल काम होता है। यही सबसे बड़ा टास्क होता है हमारा। अगर हम 4000 घंटे के WatchTime को मिनट्स में कन्वर्ट करें तो वो होता है 2,40,000 मिनट्स, यानी 2,40,000 मिनट्स हमें पूरे करने होंगे। ये पूरा करने के लिए हम अपने चैनल पे 100-200 वीडियो upload करते हैं, लेकिन फिर भी कभी-कभी इतने वीडियो में भी ये काम नहीं हो पाता। तो जो काम 100-200 वीडियो नहीं कर पा रहे, क्या हम एक वीडियो से वो काम कर सकते हैं? तो इसका आंसर है जी बिल्कुल हाँ, हम कर सकते हैं। लेकिन कैसे कर सकते हैं ये भी तो जानना जरूरी है। तो इस वीडियो में मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा, क्योंकि YouTube पे मैं बहुत टाइम से काम कर रहा हूं और मेरा ये सेकंड चैनल है। तो मेरे मेन चैनल पे मैं बहुत टाइम से काम कर रहा हूं और उससे पहले भी मैंने बहुत सारे चैनल पे काम किया है, मतलब मैंने उससे पहले भी 2-3 चैनल बनाए थे और वही मैं अपना एक्सपीरियंस यहाँ पर शेयर करूंगा। 8 पॉइंट मैं आपको बताऊंगा, तो अगर वो 8 पॉइंट आप ध्यान से सुनते, उन पर काम करते हो, तो डेफिनेटली आप एक ऐसा वीडियो बना पाएंगे जो कि 100-200 वीडियो पर भी भारी पड़ेगा और वो एक ही वीडियो आपका वो काम कर देगा, मतलब 1000 Subscribers और 4000 घंटे का WatchTime पूरा करके देगा आपको। तो एक भी पॉइंट आपको मिस नहीं करना है। अगर आप मिस करेंगे तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा और आप बोलोगे कि भाई इसने जो भी बताया गलत बताया। तो वीडियो को शुरू करते हैं हमारे पहले पॉइंट के साथ, जो कि है टॉपिक सर्च। तो आपको एक टॉपिक सर्च करना पड़ता है एक वीडियो बनाने के लिए। अब ये हमें एक quality video बनाना है, एक ही बनाना है लेकिन quality video बनाना है। तो सबसे पहले शुरू करना पड़ेगा टॉपिक से। एक अच्छा टॉपिक भी तो जरूरी है एक अच्छे वीडियो के लिए। तो आप टॉपिक कहाँ से सर्च कर सकते हैं? वैसे तो हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन है, हम कहीं से भी टॉपिक सर्च कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको एक अच्छा तरीका बताता हूं, अपना तरीका बताता हूं कि किस तरह से एक अच्छा टॉपिक आप सर्च कर सकते हैं। तो आपको सिंपली YouTube पे जाना है। YouTube पे जाने के बाद सेटिंग में जाकर आपको सर्च हिस्ट्री को क्लियर कर देना है। उसके बाद सर्च बार में आपको कुछ भी कीवर्ड डाल देना है, जैसे कि how to. उसके बाद नीचे आपको बहुत सारे कीवर्ड्स मिल जाएंगे, उन्हीं में से 2-3 कीवर्ड जो टॉप पे उनको आपको कॉपी कर लेना है। आपको विड I Q या फिर ट्यूब बडी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, दोनों करेंगे तो और बेटर रहेगा। आपको विड I Q में जाकर सर्च बार पे उस कीवर्ड को पेस्ट कर देना है और उसका ओवरऑल स्कोर चेक करना है। अगर उसका ओवरऑल स्कोर 50 से ज़्यादा आता है तो आप उस पर वीडियो बनाएंगे तो आपकी वीडियो वायरल जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। और वहीं पर ट्यूब बडी पे आपको टैग एक्सप्लोरर पे जाकर उसको पेस्ट कर देना है और उसका स्कोर देखना है। अगर वहां पर भी 50 से ज़्यादा आ रहा है तो आप उस पर वीडियो बना सकते हैं। अब आपको यहाँ पर एक टॉपिक मिल चुका है जिस पर आप वीडियो बना सकते हैं, लेकिन हमारा काम अभी खत्म नहीं हुआ। बढ़ते पॉइंट नंबर 2 की तरफ, जो कि है टॉपिक रिसर्च। मतलब हमारा जो टॉपिक है उसके ऊपर रिसर्च करना पड़ेगा, ऐसे ही कुछ भी हवा में वीडियो नहीं बना सकते। तो आपके टॉपिक के रिगार्डिंग जो भी आपको इन्फॉर्मेशन मिल रही है आपको कलेक्ट करना है और एक जगह पे नोट डाउन करना है, मतलब लिख लेना है।
उसके बाद बढ़ते हैं हमारे पॉइंट नंबर थ्री की तरफ, जो कि है स्क्रिप्ट। आपको एक अच्छी स्क्रिप्ट बनाना पड़ेगा एक अच्छा वीडियो बनाने के लिए। तो स्क्रिप्ट बनाते वक्त आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, जैसे कि आपको स्क्रिप्ट बहुत ही अच्छे से लिखनी पड़ेगी। सबसे पहले इंट्रो लिख सकते हैं आप, अगर आपको याद नहीं रहता इंट्रो वगैरह। आपको पॉइंट्स लिखते जाने, जैसे कि इस वीडियो में मैंने पॉइंट्स लिखे, नंबर वन, नंबर टू, थ्री, ऐसे पॉइंट्स लिखे। उस तरह से भी आप स्क्रिप्ट लिख सकते हैं। लेकिन बहुत सारी वीडियोस ऐसी होती है जिसमें पॉइंट्स नहीं होते। मैं भी बनाता हूँ वैसे वीडियो जिसमें पॉइंट्स नहीं होते, वरना आप बोलोगे कि भाई जिसमें पॉइंट्स नहीं होते उसमें भी ये ज़बरदस्ती पॉइंट बनाने के लिए बोल रहा है। ऐसा नहीं, आपको उस स्क्रिप्ट को जो है वो अच्छे से लिखना है। मतलब आपको पहले क्या एक्सप्लेन करना है, बाद में क्या एक्सप्लेन करना है, आउटरो कैसा देना है, एक अच्छी तरह से आपको स्क्रिप्ट लिख लेना है। और जब आपकी स्क्रिप्ट लिखकर पूरी हो जाएगी तब हम बढ़ेंगे पॉइंट नंबर फोर की तरफ, जो कि है वीडियो रिकॉर्डिंग। तो अब आपने स्क्रिप्ट भी बना ली है, अब टाइम है वीडियो बनाने का। तो अगर आप फेस कैम वीडियो बनाते या फिर वॉइस ओवर भी करते तो आपको एक चीज ध्यान में रखना है कि आपका जो वीडियो वो बेस्ट क्वालिटी का होना चाहिए। मतलब आपने जो वीडियो बनाया वो देखकर आपको ऐसा लगे कि भाई ये वीडियो बहुत ही बढ़िया बना है, बार-बार देखने का मन कर रहा है। तो जब तक आपको ऐसा नहीं लगता तब तक आपको रिकॉर्ड करते रहना है। दो बार करो, तीन बार करो। मैंने तो अपने वीडियो को दस बार भी रिकॉर्ड किया है, तो मुझे वो पसंद ही नहीं आ रहा था वीडियो, तो मैं बार-बार रिकॉर्ड कर रहा था। तो इस तरह से आप कर सकते हैं कि एक वीडियो को तब तक रिकॉर्ड कीजिए जब तक आप खुद ना बोले कि ये वीडियो बेस्ट बना है। उसके बाद आपको वीडियो में कुछ चीज़ों का ध्यान रखना जरूरी है, जैसे कि वीडियो रिकॉर्ड करते वक्त आपको वीडियो के स्टार्टिंग में इंट्रो लंबा नहीं करना है। अगर आप लंबा इंट्रो देंगे तो लोग स्किप करके चले जाएंगे। दूसरा, आपको डर के नहीं बोलना है कैमरा के सामने। अगर आप डर के बोलेंगे, आप ऐसे कॉन्फिडेंट नहीं होंगे कैमरा के सामने, तो लोगों को लगेगा कि ये बोर कर रहा है। और स्लो भी नहीं बोलना और ज़्यादा तेज़ भी नहीं बोलना, नॉर्मल जैसे आप रहते उसी तरह से आपको बोलना है। और आपको शुरुआत में सस्पेंस बनाकर रखना है। अगर आप सस्पेंस क्रिएट नहीं करेंगे तो लोगों को ऐसा नहीं लगेगा कि ये वीडियो इंटरेस्टिंग है। और साथ ही साथ आपको वीडियो में ह्यूमर भी क्रिएट करना होगा, जैसे आप कोई पंच वगैरह मार सकते हैं, पंच मतलब वो पंच नहीं, आप कोई कॉमेडी क्रिएट कर सकते हैं जिसकी वजह से लोग हंसे। ये भी वीडियो में एंगेजमेंट बनाने के लिए काफी बढ़िया होता है। और लास्ट में आपको कॉल टू एक्शन देना होगा अपने व्यूअर्स को, मतलब लाइक करने के लिए बोल सकते हैं या फिर उनसे कोई सवाल पूछिए और उसका जवाब आप कमेंट सेक्शन में दीजिए, ऐसा बोल सकते हैं। जैसे कि मैं आपको बोलूंगा, आप जो लोग मेरे वीडियो देख रहे हैं वो कौन से कैटेगरी के चैनल चलाते हैं, मतलब आपका चैनल कौन से कैटेगरी का, ये मुझे कमेंट में आप बता सकते हैं। इस तरह से आप अपने व्यूअर्स को बोल सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें अगर आप वीडियो में ध्यान रखेंगे तो बहुत बढ़िया हो जाएगा। तो ये कुछ चार पॉइंट्स थे, और जिन लोगों ने ये चार पॉइंट्स लास्ट तक सुने, मुझे लगता है कि वो लोग बहुत ज़्यादा सीरियस है यूट्यूब को लेकर। और जो बाकी के चार पॉइंट्स है मैं अगले वीडियो में कवर करूंगा, इसका पार्ट टू लेकर आऊंगा। ये इसलिए मैं कर रहा हूं क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा और लंबा हो जाएगा तो बोरिंग हो जाएगा। लेकिन आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मैं वो सेकेंड पार्ट इसी के साथ अपलोड करूंगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, ऐसे वीडियो के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं सेकेंड पार्ट में।